पिछली कक्षा में हम लोगों ने बुद्धी के बारे में पढ़ने का प्रयास किया था और मैंने आपको बताया था कि इस टॉपिक के उपर यानि कि ये टॉपिक कम्प्लीटली जो है मैं आपका पूरा करवाऊंगी तो इस श्रिंकला में हमने जो पहली क्लास लगाई थी बुद्धी से रिलेटेड अर्थात इंटेलिजेंस से रिलेटेड उसमें हमने विभिन्न मनोवज्यानिकों के द्वारा प्रदत बुद्धी की परिभाशाओं को देखने का प्रयास किया था वीडियो के एंड में यानि की वीडियो खतम होने के साथ ही उससे पहले जस्ट पहले मैंने आपको ये बात कही थी कि हम जब भी अगली कक्षा उस विशय के उपर लेंगे यानि कि उस टॉपिक के उपर लेंगे उस क्लास को स्टार्ट होने से पहले हम लोग जो परिभाशाओं के उपर अपनी कक्षा को पूर्ण कर चुके हैं उसके उपर कुछ प्रश्न और उत्तर भी करने का प्रयास करेंगे उनको सॉल्फ करने का प्रयास करेंगे जिससे आपका जो ये प्रयास है बाल विकास के अंतरगत या बाल मनो विज्ञान के अंतरगत जो इंटेलिजेंस वाला टॉपिक है अर्थात बुद्धी वाला जो टॉपिक है वो आपका हर एक लेवल पे complete होता रहे किसी भी तरीके की कोई चूक ना हो किसी भी तरीके की कोई छूटने की गुंजाईश नहीं हो तो इसको ध्यान में रखते हुए हम लोग क्या करेंगे जैसे जैसे हमारा टॉपिक होता चलेगा हम लोग simultaneously जो है उस related जितने भी question answers हैं वो हम लोग पूर्ण करने का प्रयास करें आज की कक्षा में परिभाशाओं के ऊपर जो है मैं प्रश्न और उत्तर लोंगी और मैं आपको बता दूँ यह प्रश्न जो है वो मेरे द्वारा बनाए गए हैं और दूसरी बात आपको यह भी बता दूँ कि यह प्रश्न उन्हीं content में से बनाए गए हैं जो आपकी उससे कितने questions बन सकते हैं और किस तरीके के questions बन सकते हैं तो इनको आप देखिए practice कीजिए अपनी copy में इसको लिखने का प्रयास कीजिए तो हम जो है वो questions पे चलते हैं कि कौन-कौन से questions हैं उनके क्या options हैं और उन options में से हम अपने question के लिए correct option कौन सा choose करेंगे आज हम पू इस श्रिंखला में हम लोग जो है वो number wise question लेने का प्रयास करेंगे तो पहले number का question लेती हूँ मैं number one जहां पर प्रकृती अपनी मूल प्रवर्तियों के द्वारा वातावरण की समस्याओं को सुलजाने में और समर्थ होती है वहाँ डैश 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 का विकास होता है यह हमारा पहले number का प्रश्ण है अब इसके options देख लेते हैं option है A है बुद्धी B है बुद्धी का स्वरूब C है क्रियाशील बुद्धी और D है बुद्धी तत्व यह हमारे सामने जो है वो पहला question हमारा आ गया पहला question क्या कहरा है जहां पर प्रकृति अपनी मूल प्रवर्तियों के द्वारा वातावरण की समस्याओं को सुलजाने में असमर्थ होती है वहां question mark लगा का विकास होता है अर्थात किसका विकास होता है तो पहला जो option आया है हम कहरा है बुद्धी हमने कहा बुद्धी ठीक है बुद्धी का विकास हो सकता है संभव है B option कहरा है बुद्धी का स्वरूप एं यह option मैं जो है C option आ रहा है क्रियाशील बुद्धी जो हमारी बुद्धी है वो क्या है active intelligence वहाँ पर work कर रहा है और D हमारा है बुद्धी तत्व तो जब हम बुद्धी तत्व की बात करते हैं यानि कि elements of intelligence जब हम intelligence के elements की बात करते हैं तो ये जो हमारा element है इस element का part ये भी है इस element का part ये भी है और इसी element का हमारा complete part क्या है intelligence भी है तो जहार पर प्रकृती अपनी मूल प्रवितियों के द्वारा वातावरण के समस्याओं को सुलजाने में असमर्थ होती है अगर आपको ध्यान हो तो ये एक परिभाशा है, परिभाशा किसके द्वारा दी गई थी? ये एक परिभाशा है किसके द्वारा दी गई थी मैक जूगल के द्वारा दी गई बुद्धी के लिए दी गई ये एक परिभाशा है कि जहां पर प्रक्रति अपनी मूल प्रवृतियों के द्वारा असमर्थ हो जाती है जो उसका कोर है, जो कोर क्रिया कलाप है, यानि कि जो बेसिक कारिक्रम है, जब वहाँ पे उस जगे पे प्रकृती जो है, किसी भी एक समस्या को सुलजाने में समर्थ होती है, यानि कि वो उस समस्या को सुलजा नहीं पाती है, वहाँ पे जिस चीज का विकास होता है, जिस ए पानते हैं, जिसका ये सब क्या है, पार्ट है अगर काईदे से आप देखें, तो ऐसा नहीं है, ये भी करेक्ट था, मैंने आपको बोला, बुद्धी का स्वरूप भी करेक्ट है, क्रियाशील बुद्धी भी करेक्ट है, लेकिन ये सभी option जो है, अगर यहाँ पे बुद्ध अभी तत्व की जगे आता, इन में से सभी सत्य हैं, अगर इस तरीके का जो है वो हमारा D option होता, तो फिर क्या होता, तब भी हमारा D option correct होता, क्योँकि ये सभी option क्या होते, correct होते, लेकिन अभी सभी correct है, लेकिन इन में से भी हमें सबसे appropriate answer, जो है वो छाटना है, appropriate answer को देना है तो as per definition given by MacDougal अगर हम उनके definition में जाएं तो यह purely यहाँ पर definition लिखा हुआ है तो इस definition को पूरा कौन करता है बुद्धी तद तो पूरा करता है पहला point तो यह इस प्रशने में देखिए इस प्रशने को अलग अलग तरीके से तोड़ तोड़ के मैं कराने की कोशिश कर रही हूँ पहला point जो है अगर हम लोग definition के हिसाब से जाएं और MacDougal के जो उन्होंने कहा है कथन के अनुसार जाएं तो कथन के अनुसार तो इसको fulfill कौन कर रहा है बुद्धी तत्व ही कर रहा है कई जगे ऐसा होता है कि हो सकता है definition आपको याद नहीं रहे कोई बात नहीं definition हमें नहीं याद है अगर हम साधारन से शब्द कोशों के हिसाब से चलते हैं अगर हम साधारन वक्तव्य के हिसाब से चलते हैं तो वक्तव्य के according जो है और बुद्धी तत्व का विकास होता है लेकिन हमारे साथ limitation है यानि कि हमारे साथ दुविधा ये है कि इसमें, इसमें, इसमें और इसमें अर्थार इन चारों में किसी एक को ही हमें इस स्थान पे पहुँचाना है यानि कि ये जो रिक्त स्थान दिया गया है, स्थान पे हमें केवल एक को भढ़ना है तो वो एक कौन होगा तो अब हमको इसका analysis करना होगा जब हम बुद्धी की बात करते हैं तो ये केवल और केवल क्या है intelligence है, जिसको हम लोग completely जो है मूल प्रवरतियों के द्वारा अगर हम कहें कि प्रकृति नहीं सुलजा पा रही है, तो हमारा जो intelligence है, वो उसको सुलजा देगा नहीं, केवल intelligence उसको नहीं सुलजाता है, intelligence के जो विभिन elements हैं जो प्रकृति के अनुसार न सुलजाने वाले जो परिस्थित क्रियेट हुई है, वो elements उन परिस्थितियों में work करते हैं, और work करके intelligence के द्वारा जो है, वो समस्याओं का क्या करते हैं, निस्तारण करते हैं, तो हमारा ये जो option है, इस question के लिए सबसे perfect होगा, क्या होगा, बुद्धी, तत्व definition के हिसाब से भी, और साधरन language में भी, अगर हम लोग देखें, तो ये सही होगा, एक बात और मैं आपको कहना चाहती हूँ, कुछ students की मेरे पास query आई वी थी, जब मैं आपको परिभाशा हैं लिखवा रही थी, तो MacDougal को मैंने वहाँ पे लिखा था, MacDougal, ठीक है, मैंने जब परिभाशा हैं लिखवाई थी, तो मैंने MacDougal ये शब्द जो है वो लिखा था, जिसमें कुछ बच्चे confused हो गए, कि माम, MacDougal नहीं होता है, MacDougal होता है, तो मैं आपको बता दू बच्चों, ये भी सही है, ये भी सही है, अगर हम English में जाएं, तो English में नेम होता है, William MacDougal, ठीक है, ये हमारा जो है basically English name है, English में जो है, ये नाम दिया गया है, ये spelling है, William MacDougal, ये दिया गया है, लेकिन जब इसका हिंदी रूपांतरन किया गया, तो किसी पुस्तक में आपको ये मिलेगा, किसी पुस्तक में आपको ये मिलेगा और किसी पुस्तक में, पुस्तक तो क्या है, अगर आप search करना चाहें, Google पे, तो Google पे जो है, वो हिंदी के अंदर MacDougal लिखा हुआ आता है, not MacDougal, MacDougal लिखा हुआ आता है, तो ये सभी जो है, अलग-अलग किताबों में, जब English से हिंदी में translate किया जाता है, तो कई जगों पे जो है, वो शब्दों के mismatch देखने को मिलते हैं, बट ये भी correct है, ये भी correct है, ये भी correct है, ठीक है, इसमें आपको confused होने की ज़ुरत नहीं है, ये तीनों के तीनों क्या है, correct है, तो ये हमारा जो है, वो पहला प्रश्न है, जहां पर प्रकृति अपनी मूल प्रवतियों के द्वारा वातावरण की समस्याओं को सुलजाने में असमर्थ होती है, वहाँ डैस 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 का विकास होता है, A option बुद्धी, B option बुद्धी का स्वरूप, स्री क्रियाशील बुद्धी और D क्या है बुद्धी, तत्व, जिसमें से हमारा ये option क्या होगा, बुद्धी तत्व आला option क्या होगा, correct होगा, ठीक है, चलिए हम दूसरे प्रश्ण पे आते हैं, तोडर्ड के अनुसार, बुद्धी, डैस डैस डैस, कार्य करने की योग्यता है, ए ओप्शन है, अमूर्थ कार्य, बी ओप्शन है, कठिन कार्य, सी ओप्शन है, मित व्यता पूर्ण, कार्य, और डी ओप्शन है, इन में से सभी, ठीक है, दूसरा प्रश्ण हमारे सामने आया, स्टोडर्ड के अनुसार, बुद्धी, डैस, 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 कार्य करने की योग्यता है, कैसी योग्यता है, पहला ओप्शन दिया हुआ है, अमूर्थ कार्य, यानि की ऐसे कार्य, जिनकी कोई, हमारे सामने परचाई नहीं है, किसी तरीके से हम उसको देख नहीं सकते, उसके लिए कोई स्ट्राटजी पहले से निर्धारित नहीं है, यानि की वो बिलकुल अन्नोन है हमारे लिए, अन्भिग्य है हम उससे, हम उसको देख नहीं पा रहे हैं, हम उसको सुन नहीं पा रहे हैं, हम उसको पहले से नहीं समझ रहे हैं, समझ नहीं पा रहे हैं, तो इस तरीके के जो कार्य होते हैं, वो क्या होते हैं, अमूर्थ कार्य हैं, तो स्टोडर्ड ने जो अपनी परिभाशा दी थी उस परिभाशा के अनुसार अगर हम लोग देखे तो अमूर्थ कारे जो है उसका क्या है भाघ है क्योंकि उनकी जो complete परिभाशा है complete परिभाशा क्या थी बुद्धी उन कारियों को करने की योग्यता है जिसमें जटिलता, अमूर्तिता, सामाजिक मुल्य, मित्व्याईता, अनुकूलता तथा लक्ष्य प्राप्ति की चेस्टा को लेकर अनुकूलतम परिवेश निर्धारि किया जाता है, तो ये जो है उनके स्टोडर्ट की जो है, वो क्या है complete परिभाशा थी, तो अगर हम परिभाशा के हिसाब से जाएं, तो अमूर्त कार्य बिलकुल आ रहा है, कछिन कारे भी उसमें शामिल है, मित्वेटा, पूर्ण कारे भी उसमें शामिल है, और D option आ रहा ह इस प्रश्ण का उत्तर यानि कि स्टोडर्ड के अनुसार बुद्धी, अमूर्द कार्य, कठिन कार्य, मित्वेतापूर्ण कार्य करने की क्या होती है? योगिता होती है. तो इसका ये option क्या होगा? करेक्ट होगा. ठीक है? चलिए. तीसरे नंबर प्रश्ण पे हम आते हैं. ताकि future में आप कोई भी exam दे रहे हैं, बाल विकास से related, सिक्षा मनो विज्ञान से related या बाल मनो विज्ञान से related तो ये प्रश्ण आपको काम करेंगे. मैं एक चीज़ और बता दूँ, ग्रह विज्ञान विशे के अंतरगत, बाल विकास वाला जो पार्ट है, काफी बड़ा unit है हमारा बाल विकास का. जितनी भी ग्रह विज्ञान की तैयारी करने वाले विद्यारती हैं, वो सब भी इसको देखें. विशे के अंदर भी जो है विशे के अंदर भी आते हैं. ये केवल ऐसा नहीं है कि supportive part आपका जो है वो केवल education, psychology, child psychology या child development से related है, नहीं. ये आपके विशे के अंदर भी जो है ये सारे sections जो भी मैं आपको पढ़ा रही हूँ, जो पढ़ाया हुआ content है वो भी और जो प्रशन करवारी हूं है, ये प्र किसरे number question पर आते हैं, जो व्यक्ति जितना अधेक सोच विचार कर सकता है वह उतनी ही बुद्धी रखता है यह परिभाशा किस से संबंधित है A option Mac Jugal से B Kolhar से C German से और D Woodworth से चलिए, ये तीसरे number का question है हमारा, परिभाशा पर आधारित है जो व्यक्ति जितना अधेक सोच विचार कर सकता है, वह उतनी ही बुद्धी रखता है यह परिभाशा किस की है, Mac Jugal की, बिल्कुल भी नहीं है, Mac Jugal की परिभाशा को हमने जो है वो उपर देख लिया है Kolhar की अगर हम लोग बात करते हैं, तो Kolhar की भी ये नहीं है Charman, येस, Charman की ये परिभाशा है, मैंने आपको जो है वीडियो में पढ़ाया था तो परिभाशा हैं, अगर आपको याद है, तो आप परिभाशा देखते ही, इसका सीधे सीधे आंसर दे सकते हैं अन्यथा जो है, आप किसी से भी इसको मैच नहीं कर पाएंगे Charman की बारे में मैंने आपको बताया था, उन्होंने जो परिभाशा दी है बुद्धी को लेकर के उसमें साफ साफ उन्होंने ये बोला था, कि जितना अधिक सोच विचार कोई भी व्यक्ति करता है जितना जादा उसके सोच का दाइरा, जितना जादा होगा जितना विचार करने का दाइरा होगा, जितना वो समझेगा, उसकी बुद्धी उतनी ही अधिक होगी यानि कि वो उतनी ही अधिक जो है वो बुद्धी अपने पास रखता होगा तो ये जो है किसकी परिभाशा है, किसके द्वारा प्रदत जो है परिभाशा है किसके लिए बुद्धी के लिए ये option हमारा क्या होगा correct होगा चलिए next आईए चौथा प्रश्ण बुद्धी वह शक्ती है जिसके सहारे सूज आ जाती है यह परिभाशा किस मनों वैज्ञानिक के द्वारा दी गई है A. बर्ड के द्वारा B. स्टोडर्ड के द्वारा C. वुद्वर्थ के द्वारा और D. इन में से कोई नहीं यह हमारा प्रश्ण आ गया चौथा प्रश्ण बिल्कुल यूनिक प्रश्ण है यूनिक क्यों है अभी मैं आपको solution कर आती हूँ तो बता दूँगी कि यूनिक यह किस तरीके से है बुद्धि वा शक्ति है जिसके सहारे सूच आ जाती है बिल्कुल एक लाइन के definition है एक लाइन के definition दी गई है मनोवैज्णिक के द्वारा तो यह जो परिभाशा है या यह जो definition है यह किस मनोवैज्णिक ने दिया था हमारे सामने पहला option है बर्ट के द्वारा तो बर्ट के द्वारा प्रदच्त जो है हमारी परिभाशा क्या थी बर्ट के अनुसार बुद्धी जो है किसी भी परिवेश में सापेक्ष रूप से नवींतम परिस्थितियों में अभियोजित होने वाली एक जन्मजात योगिता होती है ये किस ने कहा था बर्ट ने कहा था तो अगर हम लोग इस डेफिनेशन को देखें तो बर्ट जो है यहां से हट जाते हैं अर्थात बर्ट की ये डेफिनेशन नहीं होगी क्योंकि already bird की दूसरी definition है जो मैंने आपको अभी बताई अब हम आते हैं stodard के द्वारा तो stodard के definition को भी हम लोग देखते हैं और recall करने की कोशिश करते हैं कि उन्होंने क्या कहा था stodard ने कहा था कि बुद्धी उन कारियों को करने की योगिता होती है जिसमें कठिनाई, जटिलता, अमूर्थिता, सामाजिक मुल्य, मितव्याईता, अनुकूलता तथा लक्षिक की प्राप्ती की क्या होती है चेस्टा करने का जो है वो अनुकूलतम परिवेश निर्धारण किया जाता है तो ये परिभाशा किसके द्वारा थी? stodard के अनुसार तो अगर हम लोग देखे तो उपर वाली परिभाशा इनके अनुसार भी नहीं रही next आते हैं वुडवर्थ के द्वारा ये परिभाशा कही गई है या नहीं तो वापिस आप रिकॉल कीजिए जो मैंने आपको पढ़ाया था और उसमें आप definition में जाईए कि वुडवर्थ के लिए मैंने आपको किस पॉइंट पे बल दिया था और था किस शब्द पे जो है वो बहुत जादा highlighted हुई थी मैं उस time पे या किस शब्द को आपने उनसे correlate करके learn किया है यानि कि वुडवर्थ से correlate करके learn किया है तो अगर हम वुडवर्थ की परिभाशा में जाना चाहें तो वुडवर्थ के अनुसार किसी भी कारे को तीन चीज़े मैंने आपको बताई थी अकलमंदी समझदारी और विवेक से पूर्ण करना क्या कहलाता है बुद्धी कहलाती है तो अगर हम लोग देखें तो वुडवर्थ की भी ये परिभाशा नहीं है तो भाई ये परिभाशा है किसकी? बर्ट की नहीं है, स्टोडर्ट की नहीं है और वुडवर्थ की भी नहीं है तो अगर ये परिभाशाएं इन लोगों की नहीं है तो अब इसको भी हम दो तरीके से सॉल्व करते हैं पहला तो ये कि जब इनकी नहीं है तो ये option हमारा correct यानि कि इन में से कोई नहीं और दूसरा जब इनकी नहीं है तो फिर ये है किसकी ये परिभाशा किसकी है इसका उत्तर भी तो हमें आना चाहिए ना हमें पता होना चाहिए ना कि ये परिभाशा किसने दी है तो किसने दी ह इस परिभाशा को बुद्धिवर शक्ती है, जिसकी सहारे सूजा जाती है, किसने दी है, आप याद कीजिए, वापिस से रिकॉल कीजिए, जैसे आपने ये सारे डेफिनेशन्स रिकॉल कीजिए, आप रिकॉल कीजिए, कि ये परिभाशा किसने दी है, ये परिभाशा दी है कोलहर के द्वारा जो है ये दी गई परिभाशा है तो जैसा कि question मैंने लिखा था और लिखते समय ही मैंने बोला था कि ये प्रशन आपके लिए थोड़ा सा विशेश रहेगा विशेश किस sense में रहा कि इसके ये जो options है जो मनवग्यानिकों के नाम लिखे वे हैं इन लिखे वे मनवग्यानिकों में से कोई जना भी इस definition के साथ मैच नहीं किया कई बार इस तरीके के प्रशन भी आते हैं कि जो thinkers होते हैं जो writers होते हैं जो theory प्रतिपादक होते हैं इस तरीके के जो statements वाले जो आते हैं, definition वाले जो प्रशन आते हैं, कये बार ऐसा होता है कि हमारे options में उनके नाम नहीं होते हैं तो नहीं होते हैं, तो नहीं हैं तो भै चीख है, इन में से कोई नहीं यह option हम लुग choose करेंगे और correct answer हमारा क्या होगा इन में से कोई नहीं ये थोड़ा सा special तरीके का प्रश्ण था बच होप आप लोग कभी भी इस तरीके के प्रश्ण आएंगे तो आप घबडाएंगे नहीं क्योंकि हमें practice ही करनी है और practice हमें हर level पे करनी चाहिए चलिए हम पांचमें नंबर के प्रश्ण पे आते हैं पांचमें नंबर का प्रश्ण है हमारा वुड़वर्थ के अनुसार बुद्धी क्या है चलो वुड़वर्थ के अनुसार बुद्धी है A option कार्य को अकल मंदी से करना B option कार्य को समझदारी से करना C option कार्य को विवेक से करना और D option आ गई होगी ये जो प्रश्ण है मेरे प्यारे दुलारे बच्चों इस प्रश्ण का उत्तर जो है इसके पहले वाले प्रश्ण में ही मैंने दे दिया था जब हम वुड़वर्वर्वर्वों की डफिनेशन की बारे में पढ़ रहे थे तो मैंने ये तीनों चीज़ें यहां पे जो है वो मेंशन कर दी थी उसके अनुसार थी क्या है कार्य कार्य को विवेक से करना again correct और अगर ये तीनों सही हो रहे हैं तो उप्रोक्त सभी जो option आ रहा है ये क्या होगा correct होगा ठीक है इस वज़े से मैं मुस्कुराई थी कई बार ऐसे होता है प्रश्णों के अंदर हमारे किसी और प्रश्ण के अंदर ही हमारे किसी और प्रश्ण का उत्तर चुपा हुआ होता है तो कई बार ऐसे correlate करने वाले questions मैंने कई परिक्शाओं में देखे हैं एक ही option अगर आप किसी पर क्लिक कर रहे हैं उस प्रश्ण से related एक दो प्रश्ण और कई परिक्षाओं में आए हुए हैं तो अगर एक का concept हमें सही से पता है अगर ठीक तरीके से अब जैसे मैंने ये देखा वड़वर्थ के अनुसार बुद्धी है अगर हमें इसका आंसर पता था कि ये सारे जो है वो क्या है बुद्धी के भाग है वड़वर्थ के अनुसार तो हम तो अलरेड़ी यहां पे जो है वो clear हो गए ना कि C option तो हमारा हो गई नहीं क्योंकि वुडवर्थ के अनुसार जो है वो बुद्धी में अकलमंदिय, समझदार्य और विवेक तीनों का प्रयोग किया गया है तो ये तो होगा ही नहीं तो एटलिस्ट हम जो वो बोलते हैं ना कि एक option चलो चार में से एक के लिए तो हम शौर हो गए तो कहीं न कहीं हम इसके साथ साथ ये इस question का answer भी जो है बहुत भैतरीन तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं दे सकते हैं तो ये था हमारा पांचवे नंबर का question